अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियोस में हम इन चार ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की इकसाम के बारे में पढ़ चुके हैं। तो इस वीडियो में हम vegetative propagation के बारे में पढ़ेंगे। देखते हैं ये क्या होती है। तो ये है क्या? ये एक तरह की एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है जो पौधों में होती है। तो जब भी मैं पौधों में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करती हूँ तो हम इसको कहते हैं vegetative propagation. लेकिन अभी भी सवाल वही है कि आखिर ये है क्या? तो मैं आपसे एक सवाल करती हूँ, आप अमूमन नए पौधों को कैसे बढ़ाते हैं? आप शायद कहेंगे कि हम बीज बुनते हैं, बीज लेकर इसको खाद में डालते हैं और फिर इसको इतना पानी देते हैं ताकि इसको ग़िज़ाई अज्जा मिले और फिर अच्छी खासी धूप लगने के बाद वो बड़ा होकर एक नया पौधा बन जाता है। अब ये बहुत अच्छी बात होगी अगर पौधे आसानी से काबिल अमल बीज बनाएं, यानी कि वो बीज जो काम करते हों। लेकिन अगर वो नहीं बना पाएँ तब क्या होगा? मिसाल के तौर पर गुलाब का फूल बीज बना सकता है, लेकिन वो सारे बीज शायद काम ना करें। शायद बुनने के बाद भी कुछ बीज नए पौधों में तब्दील ना हों। और कुछ मामलों में जैसे कि केला, इनमें बीज इतना छोटा होता है कि जब आप केला खाते हैं तो इसके साथ बीज भी खा जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। ऐसे मामलों में आप देख सकते हैं कि रिप्रोडक्शन के मवाक़े इन बीजों को लेकर बहुत कम हैं। तो हम आसानी से इन पौधों को कैसे उगा सकते हैं? तो इसका एक तरीका है बीज इस्तेमाल किए बगैर, और vegetative propagation इसी सब के बारे में है। ये तरीका है रिप्रोडक्शन का बीज इस्तेमाल किए बगैर। लेकिन ये होता कैसे है? यहाँ मैं आपको एक मिसाल देती हूँ, गुलाब की। अब जैसा मैंने कहा था कि गुलाब के बीज शायद नाकाबिले अमल हों, मतलब कि अगर आपको इनको बुनना हो तो भी कोई ज़मानत या गारंटी नहीं है कि वो बड़े होकर गुलाब का पौधा बनेंगे। तो आप जानते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें कि ये गुलाब का पौधा है जो काफ़ी बूढ़ा हो चुका है। आप इसकी स्टेम को लें, अलग-अलग हिस्सों में काटें और फिर इसको बुनना शुरू करें। इसी तरह दूसरा हिस्सा लें स्टेम का और इसको भी बुनें। अब अगर आप इसको काफ़ी पानी दें, ग़िज़ाई अज्जा दें और धूप भी, आप देखेंगे कि ये बड़े होंगे और नए गुलाब के पौधे बन जाएंगे। रिप्रोडक्शन बीज के बगैर होती हुई नज़र आएगी। तो इस मिसाल में हमने स्टेम के हिस्से लिए थे, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो इसकी जड़ के हिस्से भी ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसका एक पत्ता भी ले सकते हैं। बुनियादी तौर पर पौधे का कोई भी वेजिटेटिव हिस्सा, स्टेम यानी कि तना, जड़ और पत्ते, ये सब जिन्हें मिलाकर पौधे का वेजिटेटिव हिस्सा कहा जाता है। तो अगर आप कोई भी वेजिटेटिव हिस्सा लें और इसको बुनें तो आप नए पौधे उगा सकते हैं।
और इसी वजह से इसे vegetative propagation कहा जाता है। दूसरी जानिब एक फूल और फल जो हैं वो इस पौधे के सेक्सुअल हिस्से हैं और जब ये रिप्रोडक्शन में इस्तेमाल होते हैं हम फिर इसको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं, जिसके बारे में हम आगे की वीडियोस में बात करेंगे। तो अब हम ये लिख सकते हैं कि इसको vegetative propagation क्यों कहा जाता है, क्योंकि हम इसके वेजिटेटिव हिस्से, वेजिटेटिव पार्ट्स इस्तेमाल करते हैं। अब कौन से हैं वेजिटेटिव हिस्से? तना, जड़ और पत्ते। वेजिटेटिव हिस्सों को इस्तेमाल करते हुए नए पौधे बना रहे हैं। और जब पत्तों की बात करते हैं तो मुझे एक बहुत मशहूर मिसाल याद आती है vegetative propagation की, और वो देखी जाती है इस पौधे में जिसका नाम है ब्रायोफाइलम। तो हम देख क्या रहे हैं, ये असल में इस पौधे के पत्ते हैं, लेकिन ये थोड़े से मुख्तलिफ हैं क्योंकि अगर आप गौर से देखें इसकी नोक को तो आप देख सकते हैं कि छोटे-छोटे बड्स उग रहे हैं इसके ऊपर, और ये बड्स खुद से बड़े होकर पौधे बन जाते हैं जिनको ये प्लांटलेट्स बोलते हैं। इनके अपने पौधे और अपनी जड़ें होती हैं जो कि हम यहाँ नहीं देख सकते। और जैसे जैसे ये बढ़ेंगे ये पूरा पत्ता इतना भारी हो जाएगा और आखिरकार ये ज़मीन पर गिर जाएगा, और फिर ये हर एक एक प्लांटलेट बड़ा होकर एक नया ब्रायोफाइलम बन जाएगा। कितने मज़े की बात है ना ये। ये vegetative propagation की एक बहुत खूबसूरत मिसाल भी है और एक ऐसी चीज़ है जो शायद आपको अपने इम्तिहानों के लिए भी याद रखनी चाहिए। इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले इसका एक जायज़ा लेते हैं और कोशिश करते हैं कि इस vegetative propagation के कुछ फ़वाइद भी लिखे जाएं। तो इसके फ़ायदे क्या हैं? क्या आप इस वीडियो को पॉज करके इसके फ़ायदे के बारे में कुछ कह सकते हैं या कुछ सोच सकते हैं? आइए देखते हैं। तो जो पहला फ़ायदा है जिसके बारे में हमने पहले भी बात की है वो ये है कि ये मदद करता है रिप्रोडक्शन में इन पौधों को जो काबिल अमल बीज नहीं बना सकते। इसको यहाँ लिख भी देते हैं। दूसरा फ़ायदा लिखने से पहले हमें एक चीज़ याद करनी है कि अगरचे ये तरजीही या प्रेफर्ड तरीका है रिप्रोडक्शन का ऐसे पौधों के लिए, आप vegetative propagation किसी भी पौधे की कर सकते हैं, चाहे ऐसा भी कोई पौधा हो जो काबिल अमल बीज बाआसानी बनाता हो, इनके लिए भी ये तरीका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आपको क्या लगता है कि इसका क्या फ़ायदा है बीज ना इस्तेमाल करने का? चूँकि ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है और शायद आपको याद हो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ऑफस्प्रिंग या बच्चे बिल्कुल अपने पेरेंट्स से मिलते जुलते होंगे, बिल्कुल एक ही तरह के, क्योंकि वही एक डीएनए कॉपी हो रहा है या छापा जा रहा है, जिसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको ख़ास तौर पर कोई एक चीज़ पसंद है पेरेंट पौधे में, आप यकीन रखें कि सारे ऑफस्प्रिंग्स में भी वही चीज़ आएगी। मिसाल के तौर पर एक आम का दरख्त है जिसके आम बहुत ही बड़े हैं। अब अगर आपको ऐसे ही दरख्त और उगाने हैं तो आप vegetative propagation का इस्तेमाल करेंगे। अलबत्ता अगर आप आम के बीज इस्तेमाल करें तो शायद आप वो गारंटी ना कर सकें, क्योंकि बीज बनते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से। इनका डीएनए आपस में मिलता है और जब ऐसा होता है तो खसलत या ट्रेट्स उलझ जाती हैं और इसी वजह से कोई गारंटी नहीं होगी कि नए दरख्त में भी वैसे ही बड़े आम आएंगे। तो दूसरा फ़ायदा ये है कि डिज़ायर्ड ट्रेट्स यानी कि मतलूबा खसलत को आगे बढ़ाया जा सकता है। और तीसरा फ़ायदा जिसके बारे में मैं बात करना चाहती हूँ वो ये है कि जब आप वेजिटेटिवली प्रोपगेट करते हैं तो एक अच्छा मौका होता है कि इस पौधे में फल और फूल जल्दी या तेज़ी से उग जाते हैं बनिस्बत बीज इस्तेमाल करने के। यहाँ मैं लिख भी देती हूँ, फल और फूल जल्दी या तेज़ी से उगा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपका इस चीज़ का कारोबार है फल और फूल बेचने का, तो ये आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचा सकता है। और ये सच क्यों है? क्योंकि आप बीज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो कोई जर्मिनेशन नहीं हो रही, तो जर्मिनेशन का जो सारा वक्त है वो आप पीछे छोड़ देते हैं। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे कि आपने अपना बचपन गुजारने के बजाय सीधा जवानी में कदम रख दिया। पता नहीं इसमें मज़ा कितना आएगा, लेकिन कोई बात नहीं, पौधों में कोई जज्बात नहीं होते क्योंकि इनका नर्वस सिस्टम नहीं होता। खैर, इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करते हैं और कुछ अहम बातों का अगर खुलासा करें तो vegetative propagation पौधों की एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को कहा जाता है, जिसमें हम पौधे के वेजिटेटिव हिस्से इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि तना और जड़ और पत्ते, नए पौधे उगाने के लिए। तो ये है रिप्रोडक्शन बीज के बगैर। ये बेहतरीन है उन पौधों के लिए जो काबिल अमल बीज नहीं बना सकते, जैसे कि गुलाब या केले या शुगर केन या जैस्मीन। बहुत सारी मिसालें हैं। और एक अहम मिसाल जो याद रखने की है वो है ब्रायोफाइलम की, जो कि छोटे-छोटे प्लांटलेट्स बनाता है अपने पत्ते की नोक से, और आखिरकार जब पत्ता बहुत भारी हो जाता है तो ज़मीन पर गिर जाता है और नए ब्रायोफाइलम पौधे इससे बढ़ना शुरू कर देते हैं। और क्योंकि रिप्रोडक्शन जो है वो एसेक्सुअल है तो कोई भी मतलूबा खसलत को आगे बढ़ाया जा सकता है। और क्योंकि हम इसके जर्मिनेशन के वक्त को पीछे छोड़ देते हैं, इसमें फल और फूल तेज़ी से उग सकते हैं।